Hello everyone, welcome back to my channel. आज के इस क्लास में हम लोग डेली बोले जाने वाले English के सेंटेंसेस की प्रैक्टिस करने वाले हैं। अगर आप भी फ्लुएंसी के साथ English को बोलना चाहते हैं तो डेली English बोलने की प्रैक्टिस करा करें। आज के इस क्लास में आपको डेली बोले जाने वाले small sentences and long sentences देखने को मिलेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहला सेंटेंस है, अगर आपको English में किसी से कहना है ये सब इसकी गलती है, ये सब इसकी गलती है, तो आप कहें it's all his fault, it's all his fault, it's all his fault, ये सब इसकी गलती है। Next sentence, sentence number two, अगर आपको कहना है किसी से ये कैसे हुआ, आपको किसी से क्वेश्चन करना है, पूछना है ये कैसे हुआ, तो इसे English में आप कैसे बोलेंगे? सिंपल आप कहें how did this happen, how did this happen, how did this happen, ये कैसे हुआ, ये सब इसकी गलती है, इट्स ऑल हिज फॉल्ट, ये कैसे हुआ, how did this happen. Move करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे, सेंटेंस नंबर थ्री पे। अगर आपको कहना है किसी से English में कि ऐसे ऐसे मत बैठो, ऐसे मत बैठो, कुछ तो बोलो, ऐसे मत बैठो, कुछ तो बोलो, तो आप कैसे कहेंगे? सिंपल आप कहें don't sit like this, say something, don't sit like this, यानी कि ऐसे मत बैठो, कुछ तो बोलो, say something, say something. Next sentence, sentence number four, अगर आपको कहना है किसी से English में वो अब इस काम के लायक नहीं रहा, he is no longer fit for this job, वो अब इस काम के लायक नहीं रहा, he is no longer fit for this job. Move करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे, सेंटेंस नंबर फाइव पे। अगर आपको कहना है किसी से तुम्हें ये, तुम्हें ये कहाँ मिला, तुम्हें ये कहाँ मिला, इसे English में आप कैसे बोलेंगे? सिंपल आप कहें where did you, where did you find it, where did you find it, यानी कि तुम्हें ये कहाँ मिला, ठीक है, where did you find it. Next sentence, sentence number six, अगर आपको कहना है किसी से English में, अक्सर हम लोग ऐसे बोलते हैं, अगर आपको कहना है किसी से कितने, कितने बेवकूफ़, कितने बेवकूफ़ हो तुम, ठीक है, कभी-कभी जब कोई गलती करता है तो हम लोग कहते हैं कितने बेवकूफ़ हो तुम, तो अगर आपको ये चीज़ English में कहनी है तो आप कैसे बोलेंगे? सिंपल आप कहें how dumb you are, how dumb you are, यानी कि कितने डम हो तुम, how dumb you are. Next sentence, sentence number seven, अगर आपको कहना है किसी से एक ही बात कितनी बार कहोगे, how many times are you going to tell me the same thing, how many times are you going to tell me the same thing, यानी कि एक ही बात, एक ही बात कितनी बार कहोगे, how many times are you going to tell me the same thing. Move करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे, सेंटेंस नंबर एट पे। अगर आपको कहना है किसी से अब बताओ मुझे क्या परेशानी है, यहाँ। अब मत आओ मुझे, क्या परेशानी है यहाँ। Now tell me what's the problem here. Now tell me what's the problem here. अब बताओ मुझे क्या परेशानी है यहाँ। Now tell me what's the problem here. Next sentence, sentence number nine. अगर आपको कहना है किसी से English में, कभी कभी हम ऐसे बोलते हैं, क्या मतलब मेरी मर्जी, क्या मतलब मेरी मर्जी। What do you mean my wish, what do you mean my wish, यानी कि क्या मतलब मेरी मर्जी। What do you mean मतलब क्या मतलब, my wish यानी कि मेरी मर्जी। अब बताओ मुझे क्या परेशानी है यहाँ। Now tell me what's the problem here. Move करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे, सेंटेंस नंबर टेन पे। अगर आपको कहना है किसी से ये सब मेरे लिए, मेरे लिए नहीं है, ये सब मेरे लिए नहीं है, तो ये सब मेरे लिए नहीं है। अगर आपको ये चीज़ English में कहनी है तो आप कहें all this is not for me, all this is not for me, all this is not for me. Okay, next sentence, sentence number eleven. अगर आपको कहना है किसी से नहीं मैं जैसा हूँ अच्छा हूँ, नहीं नहीं मैं जैसा हूँ अच्छा हूँ, तो आपके no I am good as I am, no I am good as I am, I am good as I am, यानी कि मैं जैसा हूँ अच्छा हूँ, I am good as I am. Next sentence, sentence number twelve. अगर आपको कहना है किसी से English में और क्या पसंद है तुम्हें, किसी से आपको पूछना है और क्या पसंद है तुम्हें, what else do you like, what else यानी कि क्या, मतलब अगर आप पूछ रहे हैं और क्या पसंद है तुम्हें, तो और क्या के लिए आप कहेंगे what else do you like, यानी कि आप यहाँ पे क्वेश्चन करते हुए पूछ रहे हैं और क्या पसंद है तुम्हें, what else do you like. Move करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे, सेंटेंस नंबर थर्टीन पे। अगर आपको कहना है किसी से English में तुम चश्मा क्यों नहीं, तुम चश्मा क्यों नहीं पहनते, तुम चश्मा क्यों नहीं पहनते, why don't you wear glasses, why don't you wear glasses, why don't you wear, wear का मतलब यहाँ पे पहनना, ठीक है, why don't you wear glasses. Next sentence, sentence number fourteen. अगर आपको कहना है किसी से आप ऐसे क्यों मुस्कुरा रहे हैं, जब कोई बहुत ही अजीब तरीके से मुस्कुराता है और हमें कहना होता है कि आप ऐसे क्यों मुस्कुरा रहे हैं, why are you smiling like that, why are you smiling like that, why are you smiling like that, आप ऐसे क्यों मुस्कुरा रहे हैं। Next sentence, sentence number fifteen. अगर आपको कहना हो किसी से English में कि पहचाना मुझे, कभी-कभी हम जब मिलते हैं किसी से और हम उससे कहना चाहते हैं कि पहचाना मुझे, तो अगर आपको छोटा सा बोलना है English में तो आप सिंपल कहें recognise me, recognise me question mark, यानी कि आप उससे पूछ रहे हैं कि पहचाना मुझे, पहचाना मुझे, रिकॉग्नाइज मी। तुम चश्मा क्यों नहीं पहनते, why don't you wear glasses, आप ऐसे क्यों मुस्कुरा रहे हैं, why are you smiling like that, पहचाना मुझे, recognise me.
मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे सेंटेंस नंबर सिक्सटीन पे। अगर आपको कहना है किसी से English में तुम गलत समझ रहे हो, तुम गलत समझ रहे हो, तो आप कहें you are misunderstanding, you are misunderstanding, यानी कि तुम गलत समझ रहे हो, misunderstanding. Okay, next sentence, sentence number seventeen. अगर आपको कहना है किसी से तुम देखना जीत हमारी होगी, इस चीज़ को अगर आपको English में कहना है तो आप कैसे बोलेंगे? तुम देखना जीत हमारी होगी। You will see victory will be ours. You will see victory will be ours. Okay, next sentence, sentence number eighteen. अगर आपको कहना है किसी से English में कि तुम अंदर कैसे आए, तुम अंदर कैसे आए, तो इसे आप कैसे बोलेंगे? आप कहें how did you get in, how did you get in, how did you get in. Okay, तुम अंदर कैसे आए, how did you get in. तुम गलत समझ रहे हो, you are misunderstanding. तुम देखना जीत हमारी होगी, you will see victory will be ours. Move करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे सेंटेंस नंबर नाइनटीन पे। अगर आपको कहना है किसी से English में कि तुमसे, तुमसे मतलब, तुमसे मतलब, ठीक है, तो आप कहें नन ऑफ your business, यानी कि तुमसे कोई लेना देना नहीं है, तुमसे कोई मतलब नहीं है, नन ऑफ your business यानी कि तुम्हारे, तुम्हारे किसी भी मतलब की चीज़ नहीं है, ठीक है, नन ऑफ your business, आप इस सेंस में इसे बोल सकते हैं। Next sentence, sentence number twenty. अगर आपको कहना है क्या तुमने रीना को देखा, ठीक है, आपने भाई से पूछते हुए कहा भाई क्या तुमने रीना को देखा, brother did you see Reena, did you see Reena, brother did you see Reena, भाई क्या तुमने रीना को देखा। Okay, next sentence, sentence number twenty one. अगर आपको कहना है किसी से मैं उनके बारे में कुछ नहीं जानता, मैं उनके बारे में कुछ नहीं जानता, I don't know anything about them, about them यानी कि उनके बारे में, I don't know anything यानी कि मैं कुछ भी नहीं जानता, अबाउट देम उनके बारे में, I don't know anything about them मैं उनके बारे में कुछ नहीं जानता। मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे सेंटेंस नंबर ट्वेंटी टू पे। अगर आपको कहना है किसी से English में कि मैंने तुम्हारे, मैंने तुम्हारे साथ आके गलती की, कभी-कभी हम ऐसे कहते हैं, कहते हैं कि मैंने तुम्हारे साथ आके गलती की थी, गलती की थी, ठीक है, तो अब आप कहेंगे यहाँ पे English में अगर आपको ये कहना है तो आप कहेंगे I made a mistake coming with you, I made a mistake coming with you. Next sentence, sentence number twenty three. अगर आपको कहना है इनके जाल में मत फंसो, इनके जाल में मत फंसो, तो आप कहें don't fall into their trap. देखिए their trap मतलब इनके जाल में, ठीक है, don't fall into their trap, इनके जाल में मत फंसो। Next sentence, sentence number twenty four. I think ये सेकेंड लास्ट सेंटेंस है आज के इस क्लास का। तो अगर आपको कहना है किसी से क्या कहोगे तुम, क्या कहोगी तुम या का, क्या कहोगे तुम, अगर आपको ये कहना है तो आप कहेंगे what will you से, ठीक है, आप किसी से पूछ रहे हैं मतलब कि कह रहे हैं क्या कहोगे तुम, तो आप कहें what will you say, what will you say, What will you say? चलें लास्ट सेंटेंस देखें आज की क्लास का सेंटेंस नंबर ट्वेंटी फाइव अगर आपको कहना है किसी से, इतनी मेहनत करने के बाद हमें क्या मिला? इतनी मेहनत करने के बाद हमें क्या मिला? After doing so much of hard work what did we get? After doing so much of hard work what did we get? तो जाते जाते आज अगर आपको क्लास पसंद आई हो तो जाते जाते वीडियो ज़रूर करें, लाइक ज़रूर करें, शेयर करें अपने सभी फ्रेंड के साथ जो कोई भी अपनी English को इम्प्रूव करना चाहता है। और अगर आपको इसी तरह की इसी तरह की वीडियोस देखनी है और चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। Thanks for watching.